हेलो दोस्तों, Saabu ki kitchen में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी और हेल्दी सा नाश्ता।
तो चलिए आज की बहुत ही टेस्टी और इजी सी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं।
इसके लिए मैंने यहाँ एक गड्डी पालक की ली है। इसको मैंने अच्छे से पहले ही धोकर काट के रख लिया है। और यहाँ पर मैंने कुछ मेरे पास ये sweet corn रखे हुए थे तो मैंने थोड़े से वो भी ले लिए हैं, इनको अच्छे से उबाल लिया है। और यहाँ पर मैंने ले लिया है लहसुन, दस बारह कलियाँ लहसुन की ली हैं जिसको मैंने अच्छे से कूट कर रख लिया है। तो ये नाश्ता क्या है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इधर मैंने एक छोटी चम्मच ऑयल लिया है। अब मैंने एक बड़ी चम्मच यहाँ पर ये बटर ले लिया है। ऑयल हमने इसलिए डाला है, अगर आप डायरेक्टली कढ़ाई में या किसी भी बर्तन में बटर डालते हो तो बटर क्या है जलने लगता है। अगर आप थोड़ा सा ऑयल डाल दोगे, दो तीन बूंद भी, तो बटर आपका नहीं जलेगा। अब इसमें मैंने सबसे पहले डाला है कुटा हुआ लहसुन और गैस को यहाँ पर लो टू मीडियम रखना है, हाई नहीं रखना है। देखिए अच्छे से गोल्डन कलर का हमारा ये लहसुन हो जाए, इतना हमें इसको भूनना है। अब मैंने यहाँ पर इसमें चीज़ का यानी चीज़ स्लाइस जो होता है वो एक पीस डाला है। अभी मैंने यहाँ पर दो चीज़ स्लाइस लिए हैं, आप चाहे तो क्यूब वाला भी ले सकते हैं, जो आपके पास अवेलेबल हो वो आप इसमें डाल सकते हैं। इसको अच्छे से मेल्ट करेंगे और अब इसमें साथ में ही हम यहाँ पर कटा हुआ पालक अपना डाल देंगे। बच्चे पालक खाने में बहुत नखरे करते हैं ना, तो इसके ज़रिए अच्छे से बच्चे पालक को खा लेंगे। और अब sweet corn भी डाल देंगे हम इसमें और इसको अच्छे से चलाएंगे। तो देखिए अच्छे से मेल्ट हो गया है, बटर भी चीज़ भी आप देख पा रहे हैं और पालक भी इसमें सॉफ्ट हो गया है। अब मेरे पास ये 50 ग्राम पनीर रखा हुआ था, तो मैंने सोचा क्यों ना इसमें पनीर भी यूज़ कर लिया जाए। अगर आपको नहीं डालना है या नहीं पसंद है तो आप पनीर स्किप कर सकते हैं। तो मैंने पनीर भी इसमें ही अच्छे से ऐसे ही हाथ से इसको तोड़कर डाल दिया है ताकि ये अच्छे से इसमें मेल्ट हो जाए और बहुत ही टेस्टी सा ये बन जाए। तो देखिए स्टफिंग क्या है हमारी बहुत ही अच्छी सी बन गई है। इसमें खुशबू लहसुन की बहुत अच्छी आ रही है। तो अब इसमें थोड़ा सा डालेंगे हम चिली फ्लेक्स, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार, यहाँ पर थोड़ी सी डालेंगे लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ा सा डाला हमने धनिया पाउडर यानी सूखा हुआ। अब इसको अच्छे से चला देंगे। आप देख पा रहे हैं ना, स्टफिंग देखने में बहुत अच्छी लगती है, एकदम क्रीमी क्रीमी सी।
ये क्या है, बहुत ही जल्दी बन जाता है और सुबह की बागम बाग में आप अपने बच्चे को टेस्टी और हेल्दी नाश्ता दे सकते हैं। अब मैंने यहाँ पर चार ब्रेड ले ली हैं। अब क्या करेंगे, स्टफिंग हमारी थोड़ी सी ठंडी हो गई है, हमने एक बर्तन में इसको डाल लिया था। अब इसको अच्छे से हम अपने ब्रेड पर इसको फैला लेंगे, एक स्पून की मदद से या फिर जो भी जिससे भी रखना चाहें आप। तो देखिए मैंने यहाँ आप जो क्या है स्टफिंग अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भर सकती हैं, बट मैंने इसमें बहुत अच्छे से भरी हुई है फिलिंग, ताकि ये हमारा जो नाश्ता है बहुत ही अच्छा ये एक sandwich बनकर रेडी हो जाए, टेस्टी और हेल्दी। ऐसे दोनों हाथों से इसको दबा देना है। अगर स्टफिंग थोड़ी सी निकल जाए तो इसको ऐसे ही उंगली से यानी हाथ की मदद से इसे कर दीजिएगा अंदर। तो चलिए दूसरी ब्रेड भी यहाँ पर मैं बना लेती हूँ। ऐसे ही इस तरीके से आप इसमें फिलिंग को भर लीजिएगा, फटाफट से बन जाएगा और बच्चे एकदम देखकर खुश हो जाएंगे। बच्चे और बड़े सभी को बहुत पसंद आएगा। सुबह में आप इसको बनाइएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। जब भी आपको टाइम मिले एक बार ये नाश्ता ज़रूर बना के देखिएगा, यानी sandwich, जो कि बहुत जल्दी बन जाता है। पालक भी अच्छे से खा लेंगे क्योंकि आयरन से भरपूर है पालक, तो बच्चे वैसे तो खाते नहीं हैं, बट sandwich के नाम पर तो ज़रूर ही खाएंगे। तो मैंने एक नॉन स्टिक का तवा ले लिया है, थोड़ा सा डाला है यहाँ पर बटर। अब इसको हम यहाँ पर रख देंगे सेकने के लिए। तो देखिए दोनों ब्रेडें मैंने रख दी है इसमें, और गैस को लो टू मीडियम रखिएगा, अगर हाई करेंगे तो ब्रेड क्या है हमारी जल जाएगी। तो हल्का हल्का सा प्रेस करना है, यानी पलटे से या पौना जो भी आपके यहाँ इसको बोलते हो, इससे दबा देना है ऐसे ही, और ऐसे करके आराम से इसको पलट देना है। देखिए बहुत प्यारा कलर आया है, एकदम गोल्डन गोल्डन सा आप देख पा रहे हैं, और खुशबू बहुत अच्छी आ रही है। आपको ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। आपको ये नाश्ता बहुत पसंद आने वाला है। अगर आपके घर में अचानक से रिश्तेदार भी आ जाए ना, तो फटाफट से बनाइए ये वाला नाश्ता, और आप भी खाइए, अपने दोस्तों को भी खिलाइए, रिश्तेदारों को भी खिलाइए, एंजॉय करिए उनके साथ। तो देखिए मैंने इनको कट कर दिया है दो पीसों में, यानी एक ब्रेड में से दो पीस कर दिए, और मैंने यहाँ पर सॉस के साथ सर्व किया है। अगर आप चाहे तो हरी चटनी के साथ भी खा सकते हैं, और अपने बच्चों को टिफ़िन बॉक्स में भी स्कूल के लिए, पिकनिक के लिए दे सकते हैं। भाई देखिए हमें तो इन्हें देखकर भूख लगी आई है, आपको भी लग रही है ना। तो देखिए अंदर की स्टफिंग मैं आपको दिखा रही हूँ, कितनी प्यारी लग रही है, बहुत ही अच्छी तरीके से भरी हुई है। तो चलिए मैं एक बाइट आपको यहाँ पर खा कर दिखाती हूँ।